Saanson Ki Zarurat Hai Jaise, Saanson Ki Zarurat Hai Jaise ज़िंदगी के लिए बस एक सनम चाहिए Aashiqui के लिए। जाम की ज़रूरत है जैसे, जाम की ज़रूरत है जैसे बेखुदी के लिए बस एक सनम चाहिए Aashiqui के लिए। दोस्तों, 90s के दशक में नदीम श्रवण की जोड़ी बहुत फेमस जोड़ी थी। इन दोनों ने इन्यूमरेबल हिट्स दिए इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को और इनके म्यूज़िक एल्बम्स हमेशा हाईएस्ट सेलिंग में रहते थे। इन दोनों का एसोसिएशन स्टार्ट हुआ इन द 1970s जब इन दोनों को एक भोजपुरी मूवी में एक साथ काम करने का मौका मिला। But eventually in the 90s with the movie Aashiqui they came to limelight. इसी फिल्म का गाना Saanson Ki Zarurat Hai Jaise मैं अभी आपको सुना रहा था। इस फिल्म के थ्रू कुमार सानू का म्यूजिकल करियर, जो उनका सिंगिंग करियर था, that also took off. और इस फिल्म के प्रोड्यूसर थे गुलशन कुमार जी। तो दोस्तों, आज मैं नदीम श्रवण का musical journey और उनके लाइफ में घटे एक बड़ा controversy के बारे में आप सबको बताऊंगा और बीच-बीच में उनके जो फेमस हिट गाने थे वो भी आपको सुनाऊंगा। आशा करता हूं कि आपको अच्छा लगेगा। The next song which I am going to sing is from the movie Raja Hindustani, which is again a super hit movie और इसके भी सभी गाने सुपर हिट थे। और ये पर्टिकुलर गाना है Aaye Ho Mere Zindagi Mein, which was originally sung by Udit Narayan ji. आए हो मेरे ज़िंदगी में तुम बहार बनके, आए हो मेरे ज़िंदगी में तुम बहार बनके, मेरे दिल में यूं ही रहना, आए मेरे दिल में यूं ही रहना, तुम प्यार प्यार बनके, आए हो मेरे ज़िंदगी में तुम बहार बनके। इनका म्यूजिकल करियर बहुत सही चल रहा था और बहुत सारे हिट मूवीज़ में इन दोनों ने काम किया और उनका काम को सराहा, सराहा गया। टिल controversy हैपेंड जिनमें इनका नाम आ गया। And that controversy actually started with the murder of Gulshan Kumar ji. हाँ, वही गुलशन कुमार जी जिनके मूवी uh, Aashiqui से इन दोनों का करियर एक्चुअली स्टार्ट ऑफ हुआ था।
गुलशन कुमार जी एक शिव मंदिर से बाहर आ रहे थे, तब कुछ लोगों ने उनके ऊपर गोली चला दी और वहीं पर उनकी मौत हो गई। जब इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ तब इन्वेस्टिगेशन में Nadeem Saifi, जो कि Nadeem Shravan जोड़ी के नदीम थे, उनका नाम सामने आया। And it was revealed that Nadeem had some in differences with Gulshan Kumar, owing to which Nadeem Dawood Ibrahim के साथ कांटेक्ट किए and Dawood Ibrahim's brothers and him hatched a controversy और hatched a plan to kill Gulshan Kumar ji. जब ये बात सामने आई तब Nadeem fled from this country and he moved to UK और श्रवण यहाँ पर रुक गए और इन दोनों ने फिर लॉन्ग डिस्टेंस में काम करना चालू किया। इस दौरान भी इन दोनों ने काफ़ी सारे हिट फिल्में में काम किया, जैसे कि राज, धड़कन, ये दिल आशिकाना एटसेट्रा एटसेट्रा। लेकिन द थिंग इज़ दैट ये भी ज़्यादा दिन नहीं चला and their association actually ended with Dosti, जिस फिल्म में अक्षय कुमार और बॉबी देओल ने काम किया था। तो दोस्तों, अभी जो गाना मैं आपको सुनाने वाला हूँ that is from the movie Dhadkan, which had all its songs as super hits. सभी गाने आज के डेट में भी वो बहुत बड़े हिट्स हैं, आज भी चलते हैं। एफएम रेडियो में आप सुनते हो या कहीं पर भी सुनते हो, वो गाने सुनाई देते हैं। और ये गाना है Tum Dil Ki Dhadkan Mein, which was originally sung by Abhijeet Bhattacharya. इसका एक और एक वर्जन था जो कुमार सानू ने भी गाया था। तो ये गाना मैं आपको सुनाऊंगा। Tum Dil Ki Dhadkan Mein रहते हो, रहते हो, तुम दिल की धड़कन में रहते हो, रहते हो, मेरी इन सांसों से कहते हो, कहते हो, बाहों में आ जाओ, सपनों में खो जाओ, तुम दिल की धड़कन में रहते हो, रहते हो। इन दोनों की जोड़ी टूटने के बाद Shravan ji concentrated more on building his son's career, that is Sanjeev Darshan, और Nadeem as a solo composer कुछ फिल्मों में काम किए। Uh, उन फिल्मों में से इश्क फॉर एवर या एक हसीना थी एक दीवाना था uh, मौजूद है, but he didn't actually got the same kind of success which he got with Shravan ji. Eventually in uh, nine, uh, 2021 with uh, uh, the COVID-19 uh, uh, happening all over the world, uh, Shravan ji की मौत हो जाती है कोविड-19 के कारण और he left behind his wife and his sons. Nadeem को इवेंचुअली यूके कोर्ट ने बाइज़्ज़त बरी कर दी। इवेंचुअली इंडियन सरकार भी एक्चुअली एक पिटिशन दिए थे यूके गवर्नमेंट को so that he can be brought back, but UK government ने बोला कि there is no proof that Nadeem is directly involve in this murder case of Gulshan Kumar. और उसके बाद फाइनली जो जब वर्डिक्ट भी सामने आया तब गुलशन कुमार के मर्डर केस में इनको एक क्लीन चिट मिल गई नदीम को। And after that, after getting the clean chit, he stopped composing music as well, and then he migrated to Dubai to start his perfume business. तो दोस्तों, ऐसे ही एक बहुत बड़ी म्यूज़िकल जोड़ी का अंत हुआ, which was not an expected end to be very specific. आज भी इन दोनों के कंपोज किए हुए गाने सारे जगह पे चलते हैं and they are super hits till date and they are evergreen hits to be specific. लेकिन ऑफ कोर्स ये जो controversy हुआ that actually affected their musical journey. तो दोस्तों, इसी के साथ मैं आज ये वीडियो ख़त्म करने वाला हूँ। ख़त्म करने से पहले मैं और एक गाना गाना चाहता हूँ which is from the movie Saajan, एक और ऐसा फिल्म जिसके लिए इन लोगों को फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला था और इन, इसके भी सभी गाने सुपरहिट थे। ये गाना है Mera Dil Bhi Kitna Pagal Hai। Mera Dil Bhi Kitna Pagal Hai, ये प्यार तो तुमसे करता है। Mera Dil Bhi Kitna Pagal Hai, ये प्यार जो तुमसे करता है। पर सामने जब तुम आते हो, पर सामने जब तुम आते हो, कुछ भी कहने से डरता है। ओ मेरे साजन, मेरे साजन, साजन साजन मेरे साजन। आशा करता हूँ कि मूवी, ये वीडियो एक्चुअली आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। Please like और शेयर करिएगा इस वीडियो को और हमारा चैनल Avi Tan को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you everyone.